जैसे रादी जी एक लेडी का लग उसकी हथेली से या अन्य चीजों से कैसे पता कर सकते हैं कुछ खास चीजों पर गौर कहेंगे अगर हम हथेली के द्वारा देख रहे हैं तो हमेसा दोनों हथेली देखना और जो सबसे पहले चीज है क्यों परवच छत्र कैसे है यानि कि म करता है क्योंकि उस से में किसमत इनके साथ होती है और जीवन में जो भी मान सम्मान अर्थिक स्थिति इन सारी चीजों की स्थिति इनके लिए बहतर होती चले जाती है एक इस्तरी के लिए जीवन में धन कभी भी उतना माइने नहीं रखता है जितना उनका आत्म सम्मान तो फिर जीवन में कुछ नहीं बसता है, पैसे तो आते जाएंगे, जाते जाएंगे, लेकिन जो उनका सम्मान है इच्जत है, उससे ज्यादा बढ़ा उनके लिए कभी कुछ हो ही नहीं सकता, तो यह सब चीज़े अगर हैंपे रहेंगी, मून कड़ाएगा, आपके जूप् के इस चतर की बात करें, तो सुर्ख की जो रेखा है, वो जितनी लंबी दोस्मुक्त और बहतर स्थिती में हो, और इमाउंट एरिया में डेवलप हो, उतना ज्यादा इनके लिए अच्छा होता है, और कैडियर में उतनी ही ज्यादा लंबी चलंग लगाने के स्थिती बहुत ही स्वभागे का सुचक है, ठीक है, इसके अलावाद जो रेखाए हो, महीन, पतली, लालिमा, युक्त और दोस्मुक्त हो, ठीक है, यह उर रेखा बिल्कुल ना हो, जैसे बीच में गैप हो जाती है, वैसी सिच्विशन ना हो, विवाग के समंधी जो चीजों को ब जहा के छोड़ देंगे, ठीक है, इतने मुश्किल लाएंगे कि पूछो मन, परसान करके छोड़ देंगे, एच्छेतर अगर बहुत ज़्यादा परवल हो गया, तो यह तो एक दूसरी ही दिसा में लेते चला जाता है, ओर मुश्किल कर देगा, ठीक है, मंगल का एच्छे जितनी छोटी और सुलजी हो, आपके लिए उतने ज्यादा बेहतर आवसरों को तरसाती है, इसके अलावा जो दूसरी चीजों को कहा जाता है, कि मिर गनाईनी हो, और चौरा मस्तक हो, इसके अलावा भौवेस परकार की हो, उस परकार की हो, इस सारी परविर्ती भी आपको अलाग से देखना को मिल सकती है, अलाग कि इसके लिए सबका नजरिया अलग-अलग हो सकता है, सास्तों में और दूसरी इंसर समंधी जो चीजे हैं, उनमें इस बारे में भी लिखा गया है, लेकिन ठीक है, ज्यादा उस पर नहीं जाते, कुंडिली की और जो हस्तरेखा की परिष्थेती हैं, उसके द्वारा अगर ऐसी परिष्थेती हैं, आप में है हस्तरेखा की अकोडि, तो ये आपके एक बहतर भुष्थ को दर्साने का कारी करती है, ठीक है, इसके अलावा इन सब के साथ जो एक और चीज है, वो है स्माइल, आप जितना ज्यादा खुच र हटा देना आपके लिए ज्यादा बेहतर होता है, ठीक है, तो आतमबल अपना बना के रखना, आप लोगों के लिए काफी एंपोर्टेंट होता है, किसी के लिए भी, ठीक है, लेकिन जो मैं ये बता रहा हूँ, उन लोगों के लिए भी हैं, जो कि कई दफ़े अपनी आप आपको समर्पित कर देते हैं, या हार जाते हैं, तो वैसे इस्तिति में आतमबल आपके काम आएगा, अदर्वाइच ए सारी चीज़े आपके आथेली में हैं, तो निश्चे तोर पे एक बहतर भी उसको तरसाने का आपके लिए कारिक करती है, लेटी लैक्स से समंदित और और कई सारी चीज़े होती हैं, उनके बारे में भी आने वाले वीडियो जो में आप चालेंगे, जब कई सारी चीजों का मैं समावेस करूंगा, और उस समय आपको और ज्याधा अपडेट हो जाएगी चीजों के बारे में, ठीक है, मिलते हैं फिर, तब तक के लिए जैसे जाएगे